आप सभी का फिर से स्वागत है। पिछली कक्षा में हम एनईपी 2020 देख रहे थे। आज जो हम देखेंगे वो एनईपी 2020 के आगे का ही भाग होगा। बहुत अच्छे से हम एनईपी 2020 जो हमारी नई शिक्षा नीति है उसे समझने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले हम क्वेश्चन करेंगे और क्वेश्चन के माध्यम से हम निष्कर्ष तक पहुंचेंगे। तो हमारा अगला जो क्वेश्चन था, हम इसके पहले आठ आठ तक जो क्वेश्चन था वो हम देख चुके थे। अब हम आगे का क्वेश्चन देखेंगे नौवे क्वेश्चन से। सबसे पहले अगर हम बात करें तो पहला क्वेश्चन है आपका, जो आज की कक्षा का पहला क्वेश्चन है, लेकिन अगर हम कल की कक्षा मिलाएं तो कल की कक्षा के अनुसार ये आपका नौवां क्वेश्चन है। एनईपी 2020 में किस वर्ष तक स्कूली शिक्षा में 100 प्रतिशत जीईआर ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो के साथ माध्यमिक स्तर तक एजुकेशन फॉर ऑल का लक्ष्य निर्धारित किया गया है? सबसे पहले इसका अर्थ समझेंगे। इसका अर्थ ये है कि जो आठवीं कक्षा तक होगा वो कक्षा जो होगी वो सभी के लिए होगी, मतलब सभी को समान शिक्षा मिलेगी। समावेशी शिक्षा क्या करता है? समावेशी शिक्षा सभी के लिए समान शिक्षा करता है। वो बिना किसी भेदभाव के, वो किसी भी वर्ग का बच्चा हो, किसी भी समुदाय का बच्चा हो, किसी भी लैंग्वेज का बच्चा हो, वो सभी को क्या करता है? समान शिक्षा देता है। तो ये इस प्रश्न का अर्थ है। तो ये लक्ष्य कब तक रखा गया है? तो याद रखिएगा, हमने पढ़ा था कि ये लक्ष्य 2030 तक रखा गया है कि हम क्या करेंगे, आठवीं कक्षा तक हम बच्चों को सभी के लिए समान शिक्षा प्रदान करेंगे। आगे बढ़ेंगे। नई शिक्षा नीति, नई शिक्षा नीति 2020 के अनुसार शिक्षा पर सरल घरेलू उत्पाद जीडीपी का कितना प्रतिशत खर्च करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है? तो याद रखिएगा 6% तक लक्ष्य रखा गया है। नई शिक्षा नीति बात करता है कि हम क्या करेंगे, जो बजट है, जो आपका बजट पेश किया गया है वो शिक्षा पर कितना बात करने की किया है, तो वह 6% शिक्षा पर खर्च करने की बात करता है, जो हमारे जीडीपी का कितना परसेंट होगा, 6% होगा। तो याद रखिएगा जो 6% होगा वो हमारी शिक्षा पे खर्च किया जाएगा। ये सारे क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। निश्चित रूप से आपको एग्जाम में आपके 2020 जो आपका नई शिक्षा नीति है, जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी से है, वो वहां से सवाल आपको देखने को मिलेंगे। तो ध्यान देते जाइएगा। जहां पर वर्ष की बात करें, आंख बंद कर 2030 लगाइएगा। कितने परसेंट जीडीपी की बात की है, तो 6% बात की है। कौन अध्यक्ष थे, किनकी अध्यक्षता में रिपोर्ट तैयार किया गया है, तो के कस्तूरी रंगन की अध्यक्षता में तैयार किया गया है। फॉर्मूला 5 + 3 + 4, ठीक। कितने वर्ष के बच्चों को किया गया है, तो 3 से 18 वर्ष के बच्चों को। ये सारी चीजों को आपको ध्यान रखना है।
राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2022 ने शिक्षा के क्षेत्र में सार्वजनिक निवेश को निवेश को जल्द से जल्द सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी के 6%, क्या लिखा है यहाँ पर, 6% तक पहुंचाने का लक्ष्य रखा है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 एनईपी 2020 का उद्देश्य सभी को उच्च गुणवत्ता वाली शिक्षा प्रदान करने के भारत को वैश्विक ज्ञान का महाशक्ति बनाना है। मतलब अब हमारा भारत जो होगा वो शिक्षा में कदापि पीछे नहीं रहेगा। ये हमारे नई शिक्षा नीति का क्या है, उद्देश्य है। अगला क्वेश्चन है, नई शिक्षा नीति 2020 के अनुसार वोकेशनल कोर्स किस कक्षा से शुरू किया जाएगा? तो याद रखिएगा किस कक्षा से शुरू किया जाएगा, तो हमने पढ़ा था कि जो वोकेशनल कोर्स है वो कक्षा छठवीं से प्रारंभ किया जाएगा। कैसे? अब देखिए, आप फाइव प्लस थ्री का फॉर्मूला पढ़े थे, उसमें आपने क्या देखा था कि यहाँ तक बच्चे क्या करेंगे, अपने स्थानीय भाषा का प्रयोग करेंगे, उनका जो मातृभाषा होगा उसका वो प्रयोग करेंगे। लेकिन जब बच्चा क्या पहुंचता है, छठवीं कक्षा में पहुंचता है, तो याद रखना है कि छठवीं कक्षा से बच्चों को, जब आप एक और तीन का मतलब पढ़ रहे थे, छठवीं, सातवीं और आठवीं, यहाँ से आप देख रहे थे, तो यहाँ पर बच्चा जिस फील्ड में इंटरेस्टेड होगा, वोकेशनल कोर्स का मतलब क्या है कि बच्चा जिस फील्ड में इंटरेस्टेड होगा उस कोर्स को हम क्या करेंगे, बच्चों को प्रोवाइड कराएंगे, उसी की हम बच्चों को शिक्षा देंगे। पहले उन्हें वोकेशनल कोर्स का परिचय दिया जाएगा, हम उन्हें बताएंगे कि वोकेशनल कोर्स क्या होता है। फिर उन्हें प्रोजेक्ट वर्क भी दिया जाएगा, हम उन्हें कार्य करने के लिए क्षेत्रीय भ्रमण पर भेजेंगे। क्षेत्रीय भ्रमण का मतलब ये नहीं कि घूमने के लिए भेज रहे हैं, बच्चा जिस फील्ड में काम करना चाहता है हम उसी फील्ड से रिलेटेड उनको क्या देंगे, प्रोजेक्ट कार्य देंगे। इससे पढ़ाई के साथ साथ उनका हुनर भी सामने आएगा, इससे वो आगे क्या बनना चाहते हैं और क्या करना चाहते हैं दोनों तय हो सकेगा। छठवीं कक्षा से बच्चे करना क्या चाहते हैं, उनका ड्रीम क्या है, उनका लक्ष्य क्या है। लक्ष्य तो बच्चे अपना नहीं समझ पाते, पर निश्चित रूप से जो ट्रेनिंग देते हैं, जो शिक्षक होते हैं, वो बच्चों को देख के समझ जाते हैं कि इसका इंटरेस्ट किसमें है, ये किस ओर आगे बढ़ना चाहता है, इसकी रुचि किसमें है। तो हम क्या करेंगे, उन्हें मार्गदर्शित करेंगे और बच्चा ये डिसाइड करेगा कि वो बनना क्या चाहता है। हम सारी चीजों से उन्हें परिचय देंगे और उन्हें समझाएंगे। अब बच्चा ध्यान देगा कि उसे करना क्या है। वोकेशनल कोर्स के तहत बच्चों को मूर्तियां बनाने, कृषि औजार बनाने, कपड़ों की बुनाई, इलेक्ट्रोशियन, इलेक्ट्रीशियन, बिल्डिंग आदि समेत अन्य कार्यों के बारे में बताएगा। बच्चा जो भी कार्य करना चाहता है जिसमें उसकी रुचि होगी, हम उसे वोकेशनल कोर्स के तहत पढ़ाएंगे, समझाएंगे। इससे उनके भीतर छिपी प्रतिभा और नई जानकारियां सामने आएगी। हो सकता है कि कोई बच्चा मूर्ति बनाने में इंटरेस्टेड हो, कोई कृषि औजार बनाने में इंटरेस्टेड हो, कोई कपड़े में इंटरेस्टेड हो, है ना, कोई दूसरे दूसरे फील्ड में इंटरेस्टेड हो। तो हमें इससे क्या पता चलेगा कि बच्चा किस फील्ड में इंटरेस्टेड है और वो किस ओर आगे बढ़ना चाहता है।
तो कक्षा याद रखिएगा कब से स्टार्ट होगा, कक्षा छठवीं तक। अब देखिए वोकेशनल स्किल में क्या है, vocational skill in high demand today, तो इसमें कुछ भी हो सकता है। बच्चा फूड सर्विस भी काम कर सकता है, बच्चा कंप्यूटर का भी काम कर सकता है, बच्चा डेंटल भी बन सकता है, डॉक्टर भी बन सकता है, हेयर स्टाइल वाला भी बन सकता है। मैंने आपको बताया था ना कि कक्षा छठवीं में बच्चा जिस फील्ड में इंटरेस्टेड हो, जहां वो जो करना चाहता है, हम उसकी उसकी ट्रेनिंग देंगे। अब यहाँ इमेज के थ्रू देखिए कि यहाँ पर नर्स का भी दिया है, कंस्ट्रक्शन वाले का भी दिया है इमेज, ठीक है, और ये नीचे में आपका फूड सर्विस वाले का दिया है, कंप्यूटर जो काम करना चाहता है, डेंटल वाला काम करना चाहता है, हेयर स्टाइल वाला काम करना चाहता है, ऑटो सर्विस का जो काम करना चाहता है, और ये बुक कीपिंग का जो काम करना चाहता है, अकाउंटिंग का काम करना चाहता है, सिंगिंग करना चाहता है, कुछ भी करना चाहता है, हम बच्चों को उसकी ओर आगे बढ़ाएंगे। अब मान लीजिए कोई लड़की क्या है, खाना बनाने में इंटरेस्टेड है। जरूरी नहीं है कि केवल लड़की ही खाना बनाने में इंटरेस्टेड होगी। अगर कोई लड़का खाना बनाने में इंटरेस्टेड है, अगर वो अपना खाना बनाने में करियर देख रहा है, तो हम क्या करेंगे, उसी की ओर उसे आगे बढ़ाएंगे, उसे हम ट्रेनिंग देंगे। अगला है कि कोई बच्चा अगर कृषि में इंटरेस्टेड है, बच्चे खोज करते हैं ना, हमारे कृषि के क्षेत्र में कितना सारा खोज हुआ है, तो वो खोज ऐसा तो नहीं है जो बच्चा जिस चीज में इंटरेस्टेड होता है बाद में वही वो साइंटिस्ट बनता है। ऐसा नहीं एक टीचर किसी चीज की खोज नहीं कर सकता। टीचर क्या कर सकता है, वो अध्ययन कार्य अच्छे से करा सकता है, वो टीचिंग में अच्छा काम कर सकता है, लेकिन वो किसी खोज में कैसे काम कर सकता है? जब तक किसी चीज का किसी में इंटरेस्ट नहीं होगा, रुचि नहीं होगा, बिना रुचि का कोई भी चीज आविष्कार नहीं होता है, ना किसी चीज की स्थापना की जा सकती है। तो अगर कोई बच्चा एग्रीकल्चर के फील्ड में इंटरेस्टेड है तो हम इसी फील्ड में उसको क्या देंगे, शिक्षा देंगे, उसे हम आगे बढ़ाएंगे। अब देखिए हम उसे ये बिल्कुल नहीं कहेंगे, उसे हम बिल्कुल डीमोटिवेट नहीं करेंगे कि अरे क्या तुम लड़का होकर लड़कियों वाले काम करोगे, तुम खाना बनाओगे, तुमको शर्म नहीं आता है, तुम फूड वाला काम करोगे, ये भी कोई शिक्षा है। तो हमें इस तरह का वर्ड भी यूज नहीं करना है। वाकई में आप बड़े-बड़े रेस्टोरेंट देख रहे होंगे, 5 स्टार 4 स्टार, ये सब किसके कारण चल रहा है, ये उन्हीं के कारण चल रहा है जो खाने को बेहतर बना रहे हैं। तो इसमें भी हम प्रॉपर शिक्षा देंगे। किसान जो होगा वो छोटा नहीं कहलाएगा, इसका भी अपने आप में बहुत ज्यादा महत्व होगा, उसे पूरा सम्मान दिया जाएगा और ट्रेनिंग दी जाएगी। तो यहाँ पर कोई भी काम छोटा नहीं होगा अगर वो बच्चा उस काम को करना चाहता है तो। अगर कोई बच्चा पेंटर बनना चाहता है तो वो बिल्कुल पेंटर बनेगा, हम उसे निश्चित रूप से ट्रेनिंग देंगे, ये हम पढ़ चुके थे। आगे बढ़ेंगे, सिंगिंग, चाहे वो लड़का हो लड़की हो, आंख बंद करके आप ये मान लीजिए कि इसका अर्थ ये है, जो हमारी नई शिक्षा नीति है वो ये कहती है कि जो बच्चा जिस चीज में इंटरेस्टेड है हम उसे वही कराएंगे, खत्म, कुछ भी नहीं सोचना है। हाँ, बस आपको फैक्ट चीजें याद रखनी है। लॉ व मेडिकल एजुकेशन को छोड़कर समस्त उच्च शिक्षा के लिए एकल निकाय के रूप में किस आयोग का गठन किया गया है?
तो इस, इसका आंसर आपको देना है, क्योंकि ये मैं पिछले ही टॉपिक में आप लोगों को पढ़ाई थी, कुछ होमवर्क आप लोगों के लिए होना ही चाहिए। इसका आंसर आप स्वयं देंगे। याद रखिएगा कि लॉ और जो मेडिकल का एजुकेशन है उसको छोड़कर जो पूरी आपकी शिक्षा नीति है उसके लिए एकल निकाय के रूप में एक आयोग का गठन किया गया है। वो गठन का नाम आपको बताना है, या तो ये तीनों होंगे या तो इनमें से कोई नहीं होगा। ये आंसर आपको स्वयं देना है। आंसर तुरंत आ जाता है। चलिए ठीक है, आंसर मिल गया है तो बात कर लेते हैं। HECL उच्च शिक्षण संस्थानों की स्वायत्तता को बढ़ावा देने और उच्च शिक्षा में शैक्षणिक मानकों के रख रखाव को सुनिश्चित करने के तरीकों की अनुशंसा करेगा, पाठ्यक्रमों के लिए सीखने का परिणाम देगा, शिक्षण और अनुसंधान के मानक संस्थानों के वार्षिक शैक्षणिक प्रदर्शन को मापने के लिए मूल्यांकन की प्रक्रिया करेगा। तो ये क्या है आपका आंसर क्या होगा? HECL। तो ये क्या करेगा? मेडिकल और लॉ की पढ़ाई छोड़कर जितने भी उच्च शिक्षा है उनको साथ में करके इन सभी का मापक देगा, साथ ही हमें इस फील्ड में आगे बढ़ाएगा। कौन? आपका HECL। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष तक अध्यापन के लिए न्यूनतम डिग्री योग्यता चार वर्षीय एकीकृत बीएड डिग्री का होना अनिवार्य किया जाएगा? ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर सवाल क्या किया है, तो याद रखिएगा कि 2030 तक, इसका आंसर क्या होगा? 2030 तक। सबसे पहले इस क्वेश्चन का मतलब समझते हैं। इसका मतलब ये है कि 2030 से जो लोग, आप लोग जो बीएड दो साल का करते हो ना, जो डीएलएड दो साल का करते हो, 2030 के बाद जो लोग चार वर्ष का बीएड करेंगे उन्हें ही क्या मिलेगी? प्राथमिकता मिलेगी। कब से? 2030 से। चार वर्ष का प्रॉपर उनका ट्रेनिंग होगा, उन्हें शिक्षा, क्योंकि शिक्षक में भी बहुत सारी चीजों को देखा जाता है, उन्हें बहुत सारा ट्रेनिंग दिया जाता है, क्योंकि शिक्षा का महत्व केवल बच्चों को कॉपी किताब नॉलेज देना नहीं है, बल्कि उन्हें एक इंसान बनाना है, उन्हें दिशा निर्देशित भी करना है। तो इसका अर्थ ये है कि जब 2030 आ जाएगा तो आपके पास बीएड की चार वर्ष की डिग्री होनी चाहिए, मतलब आपका चार वर्ष का जो ट्रेनिंग होगा वही आपका बीएड होगा, और जब आपके पास चार वर्ष वाला बीएड का डिग्री होगा तभी आप इसके लिए क्या होंगे, एलिजिबल होंगे। आप लोग जो अभी बहुत सारे हो रहे हैं ना, दो दो साल का जो बीएड हो रहा है, अब वो चार साल में परिवर्तित हो जाएगा। कब से? 2023 से। मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप सभी बीएड डीएड और टेट वगैरह सब एग्जाम निकालने के बाद ही इसे पढ़ रहे हैं, और CTET या कोई सा भी स्टेट का आप एग्जाम दे रहे हैं तो आप सभी के लिए पता है कि बीएड और डीएलएड की डिग्री होनी आवश्यक है। तो यहाँ से सवाल बनेंगे। बीएड बैचलर ऑफ एजुकेशन, आप सभी को इसका फुल फॉर्म पता होगा क्योंकि आप सभी बीएड डीएड कर रहे हैं। तो बैचलर ऑफ एजुकेशन का चार वर्ष का ट्रेनिंग होना या चार वर्ष का जो हम पढ़ाई करेंगे वो होना आवश्यक है।
अगला क्वेश्चन है, एनईपी 2020 के अनुसार उच्च शिक्षा में से किस कोर्स को समाप्त कर दिया गया है? तो हमने पढ़ा था कि एमफिल को क्या किया गया है, समाप्त कर दिया गया है। तो याद रखिएगा एनईपी 2020 के अनुसार उच्च शिक्षा में एमफिल जो हुआ करता था, एमफिल को समाप्त कर दिया गया है। क्या होता है एमफिल? तो एमफिल का फुल फॉर्म है मास्टर ऑफ फिलोसफी, जो दो वर्ष के पोस्ट ग्रेजुएट अकादमिक रिसर्च कोर्स हुआ करता था, उसको क्या कर दिया गया, समाप्त कर दिया गया है। ह्यूमैनिटीज, कॉमर्स, साइंस, लॉ, शिक्षण आदि किसी भी स्ट्रीम के कैंडिडेट्स एमफिल कर सकते हैं। पहले जो होता था ना कि नहीं आपको क्या करना पड़ेगा, पोस्ट ग्रेजुएट करना पड़ेगा, फिर ऐसा होगा, तो अब वो सारी चीजें नहीं है। न्यू शिक्षा पॉलिसी ने एक बहुत अच्छा काम किया, किसी भी बच्चों पर वो किसी तरह का दबाव नहीं डाल रहे हैं, तो ये बहुत अच्छी चीज है। ये जो एमफिल थी उसे वो समाप्त कर दिया, तो याद रखिएगा एमफिल को न्यू एजुकेशन पॉलिसी ने समाप्त कर दिया है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार मूल्यांकन का उद्देश्य क्या है? पूरे देश में बच्चों की तुलना करने के मापदंड बताना, तुलना निगेटिव वर्ड है, गलत हो गया। बच्चों को सीखने की प्रक्रिया में सहायता करना, हाँ ये तो अच्छा है, सीखने की प्रक्रिया में सहायता करना, फिर भी हम अगला ऑप्शन देखेंगे। पुनरुत्पादन व याद रखने की क्षमता को मापना, ये याद रखना निगेटिव वर्ड है, कभी हम किसी बच्चों को जबरदस्ती याद नहीं कराएंगे, रटवाएंगे नहीं, बल्कि हम उन्हें समझाएंगे। रटने की क्षमता का परीक्षण, ये गलत है, ये भी निगेटिव, ये भी निगेटिव। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर आपका सेकंड हो जाएगा, ठीक है, ये आंसर आपका सही हुआ। तो हम बच्चों को क्या करेंगे, बच्चों को सीखने की प्रक्रिया में सहायता करेंगे। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार शिक्षा को केवल पूर्व निर्धारित विषय वस्तु पर केंद्रित होना चाहिए, क्या ये सही है? नहीं, गलत। तो ऑप्शन ए जहां होगा वो सब ऑप्शन गलत हो जाएगा, ए इसमें भी है, ए इसमें भी है, ए इसमें भी है, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, तीसरा हो जाएगा। तो ऐसे आप समय का बचत कर सकते हैं। समस्या समाधान पर केंद्रित होना चाहिए, बिल्कुल। हम क्या करेंगे, बच्चों को पढ़ाने के साथ साथ उन्हें समस्या का समाधान भी बताएंगे, उन्हें हम ट्रेनिंग देंगे कि अगर कोई समस्या आ रही है तो आप कैसे उसका समाधान निकालेंगे। तो ये आंसर बिल्कुल सही है। अधिगम करता, अधिगम का मतलब होता है सीखना, तो जो सीखने वाले होते हैं ना उनको हम अधिगम करता कहते हैं। तो अधिगम कर्ताओं में समालोचनात्मक चिंतन का विकास करना, मतलब बच्चे पक्ष में भी सोचे और विपक्ष में भी सोचे, तो ये आंसर भी क्या है, बिल्कुल आपका सही है, ये भी आपका सही है। अन्वेषण निर्धारित और खोज आधारित होना चाहिए, तो बिल्कुल सही आंसर है कि बच्चा को हम अन्वेषण मतलब खोज करना होता है, तो अगर हम उन्हें खोज करता वाला बना रहे हैं ना, खोज करता कि हाँ आप खोजी प्रवृत्ति के बनो, हम बच्चों में जिज्ञासा पैदा करें, तो इससे बेस्ट टीचर हो ही नहीं सकता। अगर चूंकि आप लोग टीचर बनने जा रहे हैं तो आप बच्चों को ना अब पाठ्य पुस्तक से बाहर, बाहरी जीवन से उन्हें जोड़कर पढ़ाएं, तो ये क्या होगा, अपने आप में बहुत स्पेशल होगा और बच्चों के विकास व वृद्धि के लिए महत्वपूर्ण होगा। तो आंसर क्या होगा आपका, बी सी डी, ए यहाँ पास आपका गलत हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान नहीं सुझाया है? प्रत्येक विद्यार्थी की विशिष्ट क्षमताओं को पहचानना और बढ़ावा देना महत्वपूर्ण है, ये बिल्कुल अच्छा है, हमसे नहीं पूछा है। सृजनात्मकता पर पर्याप्त ध्यान देना चाहिए और तार्किक निर्णय करने और नवाचारिता के प्रोत्साहित करने के लिए विवेचनात्मक चिंतन को बढ़ावा देना, ये भी बिल्कुल पॉजिटिव आंसर है। इसका मतलब ये है कि हम बच्चों की सृजनात्मक को पर्याप्त क्या दे रहे हैं, समय दे रहे हैं, उन्हें बढ़ावा दे रहे हैं, तार्किक निर्णय करने योग्य बना रहे हैं। और नवाचारिता का मतलब होता है कुछ नया, तो उसके लिए हम बच्चों को प्रोत्साहित कर रहे हैं, साथ ही विवेचनात्मक चिंतन करने के लिए बढ़ावा दे रहे हैं। बच्चे आपसे विवेचन कर रहे हैं, ठीक है, चीजों पर, चीजों का जो निष्कर्ष होता है ना वहां तक पहुंच रहे हैं, तो ये अच्छी बात है। बच्चों में अनुपालन को बढ़ावा देने के लिए अध्यापक को इनाम और दंड का प्रयोग करना, ये निगेटिव वर्ड है, कभी नहीं होगा। तो आंसर नहीं पूछा है तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा। रट्टा मारकर सीखने और परीक्षा परीक्षाओं के लिए सीखने के अतिरिक्त संप्रत्यात्मक समझ पर बल देना, रट्टा मारकर सीखने और परीक्षाओं के लिए सीखने के अतिरिक्त, तो ये अतिरिक्त बोला है तब तो ठीक है कि रट्टा मारने के अलावा और परीक्षाओं के उद्देश्य से ही सिखाने के अलावा अगर आप उन्हें इस तरह का पढ़ाते हो तब तो सही है। तो यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होंगे कि हम मैडम बोली थी रट्टा मारना लिखा होगा और ये सब लिखा होगा तो गलत हो जाएगा, पहले पूरा सेंटेंस पढ़ेंगे तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा, क्योंकि हम इनाम और दंड का प्रयोग करके किसी भी बच्चे को नहीं सिखा सकते। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 क्या सिफारिश करती है? पाठ्यक्रम का मान्यीकरण नहीं, एक भाषावाद नहीं, बहुभाषावाद का क्या करता है, ये प्रोत्साहन करता है। मूल्यांकन का मान्यीकरण गलत, बहुभाषावाद ये बिल्कुल सही है, हमने देखा है कि बच्चा जिस भाषा में पढ़ना चाहता है हम उस भाषा में इनको पढ़ाएंगे, मतलब बहुभाषावाद। Play learn and grow together, पढ़ाई खेलते हुए सीखो और हमेशा ग्रो करो, बढ़ते रहो, यही क्या है हमारा उद्देश्य है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 पूरे देश के लिए प्राथमिक स्तर पर किस भाषा को निर्देश के माध्यम से प्रस्तावित करती है? तो हमने पढ़ा है कि मातृभाषा घर की भाषा, संस्कृत नहीं, अंग्रेजी नहीं, यहाँ पर पर्टिकुलर किसी भाषा की बात नहीं किया है, यहाँ पर स्थानीय भाषा, घर में बोली जाने वाली भाषा जो आपका मदर टंग है उसको प्रोत्साहित करता है। कौन? आपका एनईपी 2020। अगला क्वेश्चन है, एनईपी 2020 के अनुसार निम्न में से किसे बढ़ावा देने के लिए राष्ट्रीय शैक्षिक टेक्नोलॉजी फोरम एनईटीई को स्थापित किया गया है? तो किसके लिए किया गया है? तो ई लर्निंग के लिए, सीखने के लिए, ठीक, याद रखना है आपको।
उच्च शिक्षा सचिव अमित खरे ने कहा है कि डिजिटल लर्निंग को बढ़ावा देने के लिए एक राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी मंच NETF बनाया जाएगा। ई पाठ्यक्रम, ई कोर्सिंग शुरू में आठ क्षेत्रीय भाषाओं में विकसित होंगे और वर्चुअल लैब विकसित की जाएगी। नई शिक्षा नीति के तहत स्कूली शिक्षा से लेकर उच्च शिक्षा में कई अहम बदलाव हुए हैं। यहाँ पर एक चीज लिखा है डिजिटल लर्निंग, यहाँ पर डिजिटल लर्निंग की बात कर रहे हैं। यहाँ पर ऑप्शन क्या दिया है आपका, ई लर्निंग, हाँ ठीक है, आंसर क्या होगा आपका, ई लर्निंग होगा। यहाँ पर ई लर्निंग का मतलब क्या है, इलेक्ट्रॉनिक जो होते हैं ना, हम डिजिटल बोर्ड पे बच्चों को पढ़ा रहे हैं, डायग्राम के माध्यम से पढ़ा रहे हैं, तो आंसर क्या होगा आपका, डी होगा। ये कौन है आपके, यही है आपके अमित खरे। हम पढ़े ना यहाँ पर, अमित खरे ने कहा है कि डिजिटल लर्निंग को बढ़ावा देने के लिए एक राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी मंच NETF बनाया जाएगा। तो अब NEP 2020 से ना आपका कोई भी पॉइंट नहीं छूटा है, कहीं से भी सवाल कर ले आप सॉल्व कर लेंगे। अगर नहीं समझ में आएगा तो दोबारा ये वीडियो देख लेंगे, आपका कहीं से कोई भी सवाल नहीं छूटा है। नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को लागू करने वाला भारत का प्रथम राज्य कौन बन गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को लागू करने वाला भारत का जो प्रथम राज्य है कर्नाटक। कर्नाटक क्या है आपका? कर्नाटक नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 लागू करने वाला पहला राज्य बन चुका है। आप यहाँ मैप में देख सकते हैं, कर्नाटक यहाँ पर क्या है आपका पहला राज्य है। इसके बाद आपके लिए एक सवाल है कि दूसरा राज्य कौन सा है, सेकंड ऐसा कौन सा राज्य है जिसने नई शिक्षा नीति को लागू किया है, तो ये आंसर आपको बताना है। चलिए, तो आज हमने देखा NEP 2020 जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक था, कहीं से सवाल आए ना आए पर यहाँ से आपका सवाल आएगा ही आएगा। तो पढ़ते चले रहे, बढ़ते चले, पढ़ते चले और नोट्स भी बनाते चले। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।